इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं तृप्ति दुबे अपने चैनल में आप सबका स्वागत करती हूं। तो बच्चे, हिंदी की फिर से एक क्लास लेकर के आपके सामने उपस्थित हुई हूं। इससे पहले वाला जो क्लास था उसमें हमने वर्णमाला डिस्कस किया था। हमने जाना कि वर्णमाला दो प्रकार का होता है, एक होता है स्वर वर्ण, एक होता है व्यंजन वर्ण। स्वर की संख्या ग्यारह होती है और इसका जस्ट ट्रिपल थर्टी थ्री व्यंजनों की संख्या होती है। उसी क्रम में आज का जो क्लास है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाला है क्योंकि वे बच्चे जो सी टेट या फिर टेट या शिक्षक भर्ती का एग्जाम दे रहे हैं तो उनका एक सब्जेक्ट होता है इसमें हिंदी पेडोलॉजी, उसके अंतर्गत भी ये सारे सब्जेक्ट आते हैं, ये चैप्टर्स आते हैं जो अभी मैं पढ़ा रही हूँ। और साथ में आपके नॉलेज में भी ये होना चाहिए कि स्वर को कैसे दो भागों में बांटा जाता है। क्लियर? तो बिल्कुल लास्ट तक आप बने रहेंगे। लास्ट तक इसलिए बने रहना है क्योंकि यह जो वीडियो है मुश्किल से सात से आठ मिनट का वीडियो है, लेकिन इस वीडियो के ख़त्म होने से पहले आपको सारी चीज़ें क्लियरली बिल्कुल आपके माइंड में जाकर सेट हो जाएंगी। और लास्ट में मैंने आप लोग के लिए एमसीक्यू भी रखा हुआ है, तो उसमें आपको चेक करना है कि आपको कितनी चीज़ें समझ आई हैं। क्लियर? चलिए अब देखते हैं स्वर वर्ण के बारे में। अच्छा, और वीडियो देखने के बाद लाइक करना नहीं भूलेंगे, है ना। <laughs> चलिए देखते हैं स्वर वर्ण। तो जो स्वर वर्ण है उसको दो प्रकार में बांटा गया है। एक होता है जीभ के प्रयोग के आधार पर, एक होता है मुख द्वार खुलने के आधार पर। थोड़ा सा टफ लग रहा होगा अभी सुनने में क्योंकि फर्स्ट टाइम हम ये पढ़ रहे हैं ना, लेकिन बाद में आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी क्योंकि एक एक सेंटेंस को हम बिल्कुल डीप में पढ़ने वाले हैं। तो जीभ के प्रयोग के आधार पर जो स्वर वर्ण है उसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एक अग्र, एक मध्य और एक पश्च स्वर। ठीक, वहीं अगर मैं बात कर लूँ मुख्य द्वार खुलने के आधार पर, मतलब आपको जो मुंह खुलता है ना उसके आधार पर स्वर वर्ण को चार भागों में बांटा गया है। एक होता है विवृत, एक होता है अर्धविवृत, एक होता है संवृत और एक होता है अर्ध संवृत। अब पहले बात करेंगे हम कि जीभ के प्रयोग के आधार पर कौन कौन सा पार्ट है। तो सबसे पहले अग्रस्वर। अग्रस्वर किसको कहते हैं? तो जिन स्वरों के उच्चारण में जीभ का आगे का हिस्सा उठता है उसे अग्रस्वर कहते हैं। देखो, कहते हैं ना कि महिलाओं की जीभ बहुत लंबी होती है, जुबान बहुत लंबी होती है, तो महिलाएं की नहीं पूरे मनुष्य प्रजाति की जो जीभ है वो बहुत लंबी होती है भाई, है ना। तो इसमें जो जितने भी हिंदी में स्वर है ना वो सारे के सारे इसी क्रम में आते हैं। तो ऐसे स्वर जिनका जब हम प्रयोग करते हैं तो हमारे जीभ का जो सामने वाला हिस्सा है ना उस पर दबाव पड़ता है। सामने वाला हिस्सा मतलब आपके नुकीला वाला हिस्सा, तो उसको हम अग्रस्वर कह देते हैं। मध्य वाले जीभ पर दबाव पड़ता है उसको मध्य स्वर कह देते हैं और पीछे वाले जीभ पर स्वभाव पड़ता है उसको पश्च स्वर कह देते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं परिभाषा। अग्रस्वर किसको कहते हैं? तो जिन स्वरों के उच्चारण में जीभ का आगे का हिस्सा उठता है उसे अग्रस्वर कहते हैं। इनकी संख्या कितनी होती है? तो इनकी संख्या चार होती है, आपको ध्यान रखना है। कौन कौन सी होती है? तो अग्रस्वर में ई, ई, ए, ए। अब बोल के देखो सामने वाले जीभ पर इसमें जोड़ पड़ रहा है ना, तो ई, ई, ए, ए। अग्रस्वर की संख्या कितनी होती है? चार होती है, याद रखना है। अब मध्य स्वर की बात कर लें तो जीभ के मध्य पर जिसमें प्रभाव पड़े तो इसकी संख्या सिर्फ एक ही होती है। मध्य में जो प्रभाव पड़ता है उसको मध्य स्वर या फिर केंद्रीय स्वर कहते हैं और इनकी संख्या सिर्फ एक होती है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो मध्य स्वर भी मैंने आपको बताया ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है, आया हुआ एग्जाम में।
क्लियर है? तो अग्र स्वरों की संख्या कितनी होती है? चार। कौन कौन सा है? तो ई ई, ए ए, ई ई, ए ए, ये अग्रस्वर है। और वहीं मध्य स्वर की बात करें तो सिर्फ एक है और वो है आपका अ अनार का। पश्च स्वर क्या होता है? तो जिन स्वरों के उच्चारण में जीभ के पीछे का हिस्सा उठता है उसको पश्च स्वर कहते हैं और इनकी संख्या पांच होती है। देखो अग्रस्वर की संख्या चार, मध्य वाला सिर्फ एक और पीछे वाले की संख्या पांच। प से पश्च और प से पांच, ऐसे करके भी आप याद रख सकते हैं। तो पीछे पर कौन कौन से उच्चारण का प्रभाव पड़ता है? तो आ बोलकर देखो, आ, तो आ बोलोगे तो ऐसे लगेगा कि जीभ के पीछे तरफ से आवाज आ रहा है। वैसे ऊ, ऊ, ओ, औ, तो ये पांच अक्षर है, आ, उ, ऊ, ओ, औ, आ, उ, ऊ, औ, औ, ठीक है। तो ये पश्च स्वर के रूप में जाने जाते हैं। तो अग्र स्वर में संख्या चार हो गई, मध्य की एक हो गई और पश्च की पांच हो गई। प से पश्च, प से पांच, याद रखना है आपको। चलिए अब हम बात करते हैं, ये तो जीभ के प्रयोग के आधार पर था, है ना। तो जीभ के प्रयोग के आधार पर हमने जान लिया तीन प्रकार का, अग्र, मध्य और पश्च। अग्र की संख्या चार होती है, मध्य की एक होती है और पश्च की पांच होती है। अब हम बात करेंगे मुख्य द्वार खुलने के आधार पर, मतलब आपका मुंह जिन शब्दों का उच्चारण करने में ज़्यादा खुलता है और कम खुलता है उसके हिसाब से इसको डिवाइड किया गया है। तो मुख्य द्वार खुलने के आधार पर जो स्वर है उनकी संख्या चार होती है। एक होता है विवृत, एक होता है अर्धविवृत, एक होता है संवृत और एक होता है अर्ध संवृत। अब ये विवृत क्या है? तो देखिए, जिन स्वरों के उच्चारण में मुख द्वार सबसे अधिक खुलता है उसे आप विवृत स्वर कहते हैं। विवृत, विवृत मतलब होता है बड़ा, विवृत मतलब बड़ा, विवृत मतलब बड़ा, मतलब बड़ा मुंह खुलना। तो जिन स्वरों के उच्चारण में आपका मुंह बड़ा खुलता है तो उसे हम क्या कहते हैं? विवृत स्वर कहते हैं। और इसकी संख्या भी एक ही होती आ। देखो पूरे स्वर को तुम बोलकर देख लो, उसमें जो आ जब आप बोलोगे ना तो आ बोलने में आपका मुंह जितना बड़ा खुलेगा उतना किसी और स्वर को बोलने में खुल ही नहीं सकता। तो आपने ध्यान रखना है, विवृत, व से विवृत और व से होता है विस्तृत, ठीक है। विस्तृत मतलब होता है बड़ा। तो जिसमें, जिसके उच्चारण करने में हमारा मुंह ज़्यादा खुले उसे हम विवृत स्वर कहते हैं। और इसकी संख्या कितनी होती है? सिर्फ एक आ, आम का, ठीक है। अब अर्धविवृत क्या होता है? तो आप आराम से अंदाजा लगा चुके होंगे कि जिन स्वरों के उच्चारण में मुख द्वार विवृत की तुलना में थोड़ा सा कम खुलता हो तो उसे हम अर्धविवृत कहते हैं। और इनकी संख्या भी चार होती है। कौन कौन सी होती है? तो अ, उसके बाद फिर ए, औ, कम खुलता है, अ, ए, औ, अ, ए, औ, ठीक है। तो इनकी संख्या कितनी होती है? चार होती है। कौन कौन सा होता है? क्लियर हो गया। तो अ, ए, औ, तो इनमें आपका जो मुंह है ना वो कम खुलता है, ठीक। तो आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं संवृत क्या होता है। तो जिन स्वरों के उच्चारण में मुख द्वार सबसे कम खुलता है उसको संवृत स्वर कहते हैं। तो संवृत, श से संवृत हो गया और स से सिलना समझ लो, स से संवृत और स से सिलना, स से संवृत, स से सिलना, सिलना मतलब कम खुलना, संवृत मतलब स से संवृत और स से सिलना, और सिलना मतलब कम खुलना। तो जिन स्वरों के उच्चारण में आपका मुख द्वार सबसे कम खुलता है उसको हम संवृत स्वर कहते हैं। और इनकी संख्या चार होती है। कौन कौन सी होती है?
तो ई ई, उ उ, याद रखना है आपको। कम खुले, ई, देखो बोल के देखो, ई, इसमें बिल्कुल खुलने की ज़रूरत नहीं है। ई बोलोगे तो फिर मुंह खुलने की ज़रूरत नहीं, ऊ बोलोगे तो एकदम कम मुंह खुलता है और ऊ बोलोगे तब भी एकदम कम खुलता है। तो मुंह कम जिसमें सबसे ज़्यादा खुलता है उसको हम संवृत्त कहते हैं और इसकी संख्या चार होती है। ई ई, उ उ। उसके बाद फिर अर्ध संवृत्त क्या होगा? तो जिन स्वरों के उच्चारण में जो मुख द्वार है वो संवृत्त की तुलना में थोड़ा सा ज़्यादा खुलता है, उसको अर्ध संवृत्त कहते हैं और इनकी संख्या दो होती है। कौन कौन सा है? तो ए और हो गया ओ, ए ओ, ए ओ, याद रहेगा आपको। तो ये था हमारा जीभ के आधार पर और आपके मुख द्वार खोलने के आधार पर। चलिए अब हम लगाते हैं क्वेश्चन और देखिए आप कितने प्रश्न बना पाते हैं। सबसे पहले मुख के आधार पर कितने भेद है। मुख के आधार पर मतलब मुख का द्वार खुलने के आधार पर चार प्रकार का होता है। कौन कौन सा? एक होता है विवृत, एक होता है अर्धविवृत, एक होता है संवृत और एक होता है अर्धसंवृत। दूसरा है जीभ के प्रयोग के आधार पर कितने प्रकार का होता है? तो जीभ के प्रयोग के आधार पर तीन प्रकार का होता है। एक होता है अग्र, एक होता है मध्य, एक होता है पश्च। तीसरा है निम्न में मध्य स्वर कौन सा है? तो मध्य वाला सिर्फ एक ही स्वर है, अ अनार का, वही आपको याद रखना है। विवृत स्वर किसको कहते हैं? विवृत मतलब विस्तार, विस्तार मतलब विस्तृत और विस्तृत मतलब बड़ा। तो जिसमें मुख द्वार सबसे ज्यादा खुलता है उसे ही हम विवृत स्वर कहते हैं। नेक्स्ट है संवृत स्वर किसे कहते हैं? तो संवृत स्वर मतलब स से संवृत और स से सुई या फिर सिलना। तो जिसमें मुख द्वार सबसे कम खुले, सकरा खुले, उसे हम क्या कहते हैं? संवृत स्वर कहते हैं। चलिए इस प्रकार से क्वेश्चन सीरीज खत्म होता है हमारा। आज का टॉपिक भी साथ में खत्म होता है। मुझे विश्वास है आप लोग को पूरा का पूरा टॉपिक बहुत आराम से समझ आया होगा। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हिंदी के सारे के सारे चैप्टर्स मैं इसी रूप में आपके सामने लाने वाली हूँ। अब आप उसको हिंदी व्याकरण का बोल लो या फिर हिंदी पेडोलॉजी बोल लो। पेडोलॉजी वाले भी चैप्टर्स मैं पूरा करवाऊंगी आपको। पेडोलॉजी मतलब जो पर्यावरण का है वो भी हम करने वाले हैं सी सेट के अंतर्गत, टेट के अंतर्गत। इसके अलावा जो संस्कृत का है वो भी मैं आपको करवाने वाली हूँ। तो जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जरूर से करें और अगर वीडियो समझ आया तो लाइक और कमेंट करके बताना ना भूलें। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.